So hey everyone this is Charon. तो जैसा कि मैंने बताया था मेरे कुछ एग्ज़ाम्स चल रहे थे तो उसकी वजह से मैं कोई भी कंटेंट अपलोड नहीं कर पाया। लेकिन खैर अब एग्ज़ाम्स ख़त्म हो गए तो अब डेली का कंटेंट आएगा। आई I mean mean, जो भी हमारा शेड्यूल है उसके हिसाब से। तो आइए आज हम बात करने वाले हैं Cyber Attacks के बारे में। हम खैर cybersecurity का जो course लाए उसमें हमने सब कुछ मतलब बेसिक्स वगैरह देख रहे हैं, लेकिन हमने ये तो देखा ही नहीं कि attacks क्या होते हैं। आए दिन हर ऑर्गेनाइजेशन पे कुछ ना कुछ attacks होते हैं, तो एज अ cybersecurity हम तभी उसे प्रिवेंट कर पाएंगे जब हमें उन attacks के बारे में पता होगा। तो यहाँ पे कुछ attacks हम आज डिस्कस करने वाले हैं और जो भी attacks रह जाएंगे वो हम इसके नेक्स्ट पार्ट में बनाएंगे और वहाँ पे हम ये भी देख लेंगे कि हम इसे प्रिवेंट कैसे करें। तो आइए आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या होता है Malware अटैक, क्या आपने इससे पहले कभी सुना है? I guess सुना होगा। आइए डिस्कस कर लेते क्या होते हैं। तो Malware attacks बहुत ही हार्मफुल attacks होते हैं जिसमें हम कंसिडर करते हैं Ransomware, एडवेयर, वॉर्म्स और स्पाईवेयर के बारे में। तो फॉर एग्जांपल मैं वायरसेस के बारे में बात करना चाहूँगा। I hope almost सभी को पता होगा वायरसेस क्या होते हैं। सो वायरसेस हमारे Malware में आते हैं। तो एक्चुअली ये करते कि हम कोई भी स्पेसिफिक एप्लीकेशन या फिर सॉफ्टवेयर या फिर एक जनरेटेड कोड बना के हम अपने विक्टिम डिवाइसेस में इम्प्लीमेंट कर देते हैं, जिसकी वजह से वो हार्म कर जाता है उसके सिस्टम में, या फिर हम कोई भी इंफॉर्मेशन स्टील करना चाहते हैं उसके सिस्टम से, तो हम Malware attacks को यूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल रैपिड सेवन के ऊपर हाल ही में ही अटैक हुआ था Malware का। तो इन्हीं तरह कई भी बड़ी कंपनियां इनसे जूझते हैं और इनके इम्प्लीमेंटेशन में कोई भी ह्यूमन एरर आ जाने के वजह से इस ये इम्प्लीमेंट हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर फायरवॉल प्रॉपरली इम्प्लीमेंट नहीं हुआ या फिर Phishing ईमेल से ये लोग क्रैक हो गए। तो हम बात करेंगे Phishing ईमेल के बारे में भी, आखिर में Phishing क्या होता है। तो अभी तक आप Malware attacks के बारे में समझ गए होंगे। तो हम इसके ऊपर एक स्पेसिफिक वीडियो बनाएंगे जिसमें हम प्रैक्टिकल करेंगे, जो कि हम Malware एक्चुअली में सिस्टम में इम्प्लीमेंट करेंगे, कैसे उसके सोर्स कोड क्या होते हैं तो वो हम देखेंगे। तो अब बात कर लेते हैं हम Phishing Attacks के बारे में। तो Phishing Attacks आपने कई बार आ, मेरी वीडियोस में भी सुन लिया होगा और या फिर तो आपने बाहर भी बहुत बार सुन लिया होगा Phishing Attacks के बारे में। तो आखिर में ये होता क्या है? So actually it is very common attack and most damaging attacks. तो हैकर इसमें करता क्या है, ये एक फेक ईमेल जनरेट करके भेजेगा और आपको लगेगा ये लेजिटिमेट यूज़र से आया है। फॉर एग्जांपल आप फाइनेंस के मैनेजर हो तो एज अ वो सीईओ आपको मेल करेगा और कहेगा यहाँ पे हमें पेमेंट करने की आवश्यकता है, तो आप उसे कंफर्म करोगे कि वो ईमेल कहाँ से आया तो वो फिर ऐसा दिखाने की कोशिश करेगा कि वो सी ओ से आया है और आप पेमेंट कर दोगे। असल में फिर वो सारा पेमेंट हैकर लेके चला जाएगा। तो Phishing अटैक में ऐसा ही होता है, ये एक फेक ईमेल भेजते या फिर आपको चारा देते। For example lottery ticket I guess आपने सुना होगा तो उसमें आ, ये आपको कुछ ईमेल और आप उसमें अपने डिटेल्स प्रोवाइड करते हैं जिसके वजह से वो इंफॉर्मेशन उसके पास चल जाती है फिर वो आगे का प्रोसेस कंटिन्यू कर सकता है। तो I guess अब आपको Phishing Attacks भी क्लियर हो गया होगा। तो आइए हम नेक्स्ट अटैक के बारे में बात करते हैं। तो हमारे थर्ड अटैक में आता है पासवर्ड अटैक। तो इसमें हमारा हैकर करता क्या ये आपके जो भी क्रीडेंशियल फॉर पासवर्ड जो भी रहता है वो उसे स्टील कर देता है और यूज़ करता है इलीगल पर्पज़ के लिए। हालाँकि वो कोई अच्छे काम के लिए तो यूज़ नहीं करेगा। It is also done by guessing cyber security में हर चीज़ मशीनरी या फिर ऑटोमेटेड नहीं होती। कुछ चीज़ें नॉर्मल मैनुअली भी की जाती है। तो one of the password attacks में गेसिंग भी आता है और ब्रूट फोर्स आता है डिक्शनरी अटैक आता है, जिसमें हम सेट ऑफ डिक्शनरी कंसिडर करते जिसमें लिस्ट ऑफ पासवर्ड्स रहते हैं। तो अब हम बात करना चाहेंगे man in the middle attack में। तो इसमें होता क्या, नॉर्मली क्या होता है, आ, मतलब हम नॉर्मल सिचुएशन में बात करेंगे, आप हो यहाँ पे यूज़र और अगर आपको बैंक से कोई मनी ट्रांसफ़र करवाना है तो आप डायरेक्ट बैंक से आ, मतलब रिक्वेस्ट भेजोगे और आपका जो भी प्रोसेस होगा ऐसा ही होता है। या फिर आपको अमेज़ॉन चलाना है, आप रिक्वेस्ट भेजोगे और अमेज़ॉन वेबसाइट पे चले जाओगे। तो man in the middle attack में क्या होता है, आपको यहीं से समझ में आ रहा है man in the middle attack. तो हैकर क्या करता है, इस कनेक्शन को ब्रेक करता है और कनेक्शन यहाँ पे मान के चलो यहाँ पे हैकर है, तो यहाँ पे अभी हैकर का डिवाइस अभी इसका मेन सोर्स है। तो आपका जो भी कनेक्शन जाएगा वो हैकर के डिवाइस से पास होने के बाद वो बैंक पे जाएगा। तो इसमें आप जो भी डेटा ट्रांसफ़र या फिर क्रेडेंशियल या फिर जो भी एक्टिविटी कर रहे हैं तो वो उसे मॉनिटर करता है। अगर उसे उसमें कोई भी इंफॉर्मेटिव चीज़ लगी वो उसे कैप्चर कर लेता है। तो एक्चुअली आपके नेटवर्क को ब्रेक कैसे करता है, ये आपके नेटवर्क में पहले तो एंटर करेगा, फिर उसके बाद यहाँ पे वो ए आर पी पॉइजनिंग करेगा। अगर आपको नहीं पता ए आर पी पॉइजनिंग क्या होता है तो मैंने उसके ऊपर एक शॉर्ट वीडियो बनाई है, तो आप उसे भी देख सकते हो। तो वहाँ पे ये अटैक परफॉर्म करेगा या फिर उसके जो भी टूल्स है वो यूज़ करेगा और यहाँ पे कनेक्शन के बीच में आ जाएगा। फिर आप जो भी डेटा टाइप कर रहे हो सब हैकर के तरफ से हो के बैंक के तरफ जाएगा, तो वो सारी चीज़ें कैप्चर कर लेगा। तो इससे मैं यही सलाह दूँगा, डेटा इनक्रिप्ट रहना चाहिए, टनलिंग यूज़ करो। तो खैर आपको ये तो समझ में आ गया होगा कि man in the middle attack क्या होते हैं। तो सारे अटैक यूज़र्स के ऊपर नहीं होते, कुछ attacks सर्वर्स पे भी होते हैं।
फॉर एग्जांपल यहीं पे एसक्यूएल इंजेक्शन है जो कि डेटाबेस पे अटैक होता ही है। तो नॉर्मली होता क्या है हमारे यहाँ कि हम जो भी है अब हम पेजेस पे नहीं लिखते, हम सब कुछ सर्वर्स या फिर डेटाबेस में स्टोर करते सीक्वेंस वाइज। तो इनमें हैकर्स क्या करते, वहाँ पे कुछ कोड इंजेक्ट करेंगे सीक्वल के और फिर वहाँ पे हमारा डेटाबेस मैनिपुलेट हो जाएगा, फिर वो सारे डेटाबेस को कैप्चर कर लेता है, देख लेता है या फिर चेंजेस ला देता है, जिससे ऑब्वियसली ओनर को हार्म होगा या फिर लॉस होगा और हैकर को प्रॉफिट होगा। वो बिना प्रॉफिट का कोई क्यों करेंगे? अगर एक बार डेटा उसके हाथ में लग गया है फिर वो डेटा को लीक कर सकता है, जो कि हमारे यूजर्स डेटा होते हैं, क्रेडिट कार्ड के नंबर्स होते हैं, वो लीक कर देगा या फिर उसका मिसयूज़ करेगा या फिर उसे डिलीट कर देगा और आपसे रैंसम की डिमांड करेगा कि अगर आप इतना डिमांड दे दो और वो उससे आपके डेटा को लीक नहीं करेगा या फिर छोड़ देगा। तो ये अटैक भी बहुत ही डेंजरस होते हैं और हाल ही में काफ़ी सारी कंपनियां इनसे इन्फेक्टेड हो चुके हैं। सो है अब आज के लिए बस इतना ही और हम नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पार्ट के और भी कुछ जो भी attacks है उसे देख लेंगे और उनके प्रिवेंशन अटैक देख लेंगे। Thank you for watching और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए बाय।